Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के जो क्वेश्चन है उसमें होने वाली है simplification की सबसे बेस्ट ट्रिक। तो पूरा वीडियो देखें, छोटा वीडियो रहेगा, ज्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन ट्रिक बहुत बेस्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला question, one plus two plus three plus four plus five कहां तक जा रहा है? नाइनटी नाइन प्लस वन थाउजेंड तक, ठीक है, nine hundred ninety nine plus one thousand तक जा रहा है। लेकिन जब हमने देखा कि वन थाउजेंड से फिर से वापस लौट रहे हैं, nine hundred ninety nine plus two plus one, यानी कि एक से लेकर के हम कहां तक पहुंचे, सौ तक पहुंचे, और सौ से फिर वापस आ गए एक तक। या फिर मैं यूं कह लूं कि इधर से हम गए तो सौ तक चले, इधर से गए हम तब भी सौ तक चले, ऐसे कह लीजिए। चाहे आप यहां से कहो कि हम सौ तक गए और सौ से फिर वापस लौटे एक तक, तो जो बिल्कुल मिडिल में, बिल्कुल बीच में जो संख्या है वो क्या है आपकी, वन थाउजेंड है। वन थाउजेंड ही तो है, वन थाउजेंड है। तो क्या करते हैं, बस क्वेश्चन खत्म हो गया, वन थाउजेंड का स्क्वायर कर दो आप, वन थाउजेंड का स्क्वायर। ऐसा कोई सा भी क्वेश्चन हो, कोई सा भी क्वेश्चन हो, ठीक है, बीच वाली संख्या लेकर के उसका स्क्वायर कर दें, तो वन थाउजेंड का स्क्वायर करेंगे आप, क्या हो जाएगा भाई, वन थाउजेंड का स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन ही रहने वाला है, स्क्वायर और जीरो क्या हो जाते हैं, डबल हो जाते हैं, जीरो जीरो डबल हो जाते हैं हमेशा, एक दो तीन जीरो तो छह हो जाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह जीरो। अब देखिए ये किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में, बिल्कुल खत्म। जैसे मान लो one plus two plus one, यानी कि एक से लेकर दो तक गए, फिर एक तक वापस आ गए, तो जो बीच वाली संख्या है दो, आप इसका स्क्वायर कर दें, कितना हो जाएगा चार। अब एडिशन करके देख लो, एक और दो तीन, तीन और एक कितना हो गया चार ही तो हो गया इनका एडिशन। कोई और क्वेश्चन ले लो, one plus two plus three plus two plus one, यानी कि एक से लेकर तीन तक गए, फिर तीन से वापस एक तक लौटे, तो जो बीच वाली संख्या उसे ले लो, उसका स्क्वायर कर दो, कितना हो जाएगा नौ। अब इनका एडिशन करके देखो, एक और दो तीन, तीन और तीन छह, छह और दो आठ, आठ और एक नौ, नौ हो गया कि नहीं हो गया। तो बीच वाली जो संख्या है उसका स्क्वायर कर देंगे, आंसर मिल जाएगा, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है one plus two plus three plus four plus five कहां तक जा रहे हैं, seventy eight plus seventy nine, फिर सेवेंटी नाइन के बाद में मैंने देखा कि सेवेंटी एट, यानी कि सेवेंटी एट के बाद सेवेंटी नाइन, फिर सेवेंटी नाइन के बाद सेवेंटी एट, यानी कि हमारी जो बीच वाली संख्या वो सेवेंटी नाइन है। सेवेंटी नाइन के बाद हम वापस लौट रहे हैं एक तक, तो बीच वाली संख्या क्या होगी हमारी, सेवेंटी नाइन होगी। तो हम क्या लेंगे, सेवेंटी नाइन लेंगे, और सेवेंटी नाइन का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। मैंने यही तो बताया, लेकिन इसमें क्या खास बात है, इस संख्या के ऊपर स्क्वायर रूट है, इस पूरी संख्या के ऊपर क्या है, स्क्वायर रूट है।
जो हमने क्वेश्चन देखा था उसमें स्क्वायर रूट नहीं था, उसमें ट्रिक यही काम करेगी, जब स्क्वायर रूट नहीं होगा तो जो बीच वाली संख्या है उसका स्क्वायर कर दो, और जब स्क्वायर रूट रहेगा तो फिर क्या होता है भाई, 79 मैंने बीच वाली संख्या ले ली, इसका स्क्वायर भी करूंगा और मैंने ये स्क्वायर रूट भी लगा लिया, तो इस स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट कट जाएगा तो आपका आंसर 79 ही बचा, फिर तो 79 बचा। सी ऑप्शन हो गया सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है one plus two plus three plus कहां तक जा रहे हैं हम, x minus one plus x फिर एक्स माइनस वन, यानी कि बीच वाली संख्या हमारी एक्स है, एक्स से पहले एक्स माइनस वन, एक्स के बाद में एक्स माइनस वन, फिर हम वापस लौट रहे हैं एक तक, और पूरे का मान 169 है, पूरे का मान। तो हम क्या करेंगे, जो बीच वाली संख्या है उसी को तो ले लेंगे और उसका क्या करेंगे, स्क्वायर। लेकिन स्क्वायर रूट का साइन लगा हुआ है तो स्क्वायर रूट का साइन लगा लूंगा मैं, और ये पूरा कितने के बराबर है, 169 के बराबर है। अब यहां पर दो पावर से ये स्क्वायर रूट वाला साइन कट जाएगा, तो x का मान कितना आ गया, x का मान आ गया 169। अब ये जो 169 है, ये जो 169 है आपके पहले ही ऑप्शन में है, पहला ऑप्शन सही हो गया, खत्म क्वेश्चन। हमसे केवल x का मान पूछा है, केवल x का, तो x का मान निकल के आ गया सभी का। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहां देखेंगे one plus two plus three कहां तक जा रहा है, two n minus one plus two n plus two n minus one, यानी कि बीच वाली जो संख्या है मेरी वो क्या है, टू एन, बीच वाली संख्या, एक से गए टू एन तक, फिर वापस लौटे एक तक, और ये पूरा कितने के बराबर है, 90 के बराबर है। ठीक है, तो हम करते क्या है, बीच वाली संख्या लेंगे, बीच वाली संख्या का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, इसके ऊपर स्क्वायर रूट है तो स्क्वायर रूट का साइन लगा लो, और पूरा हमारा 90 के बराबर है। ठीक है, अब स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा, बचेगा क्या आपके पास, टू एन बराबर 90, यही बचेगा। एन बराबर 90, ये मल्टीप्लाई में टू यहां करके डिवाइड में हो जाएगा, तो दो से डिवाइड कर दूंगा 90 का 45, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, एन की वैल्यू हो गई भाई 45, एन की वैल्यू हो गई 45। अब यहां पे क्या होगा, दोनों पक्षों का वर्ग हो जाएगा, दोनों पक्षों का वर्ग, दोनों पक्षों का वर्ग यानी कि दोनों पक्षों का स्क्वायर, एन का स्क्वायर बराबर 45 का स्क्वायर करेंगे तो 45 का स्क्वायर होता है 2025। ये आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्लियर है? 2025 किस ऑप्शन में है भाई, बी ऑप्शन में। तो आज के वीडियो में इतना ही। मैंने पहले ही बोला था कि वीडियो छोटा रहेगा लेकिन जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। तो आपको करना क्या है दोस्तों, बस शेयर कर दीजिए सभी मित्रों तक, सभी फ्रेंड्स जितने भी दोस्त हैं तैयारी करने वाले सभी तक पहुंचा दीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।